बग्वाब ने एक टिद्डे को पकड़ा और उसे अपनी आवाज पर छलांग लगाना सिखाया वैज्ञानिक टिद्डे से कहता कुदों टिद्डा उसकी आवाज सुनते ही जोर से छलांग लगा देता अब वो वैज्ञानिक था तो प्रेयोग करना तो बनता ही था उन्होंने टिद्दे के छलांग पर प्रयोग किया वैज्यानिक ने उसकी एक टांग तोड़ दी और फिर बोला कुदो अब टिद्दे की छलांग की दूरी कम हो गई वैज्यानिक ने उसकी दूसरी टांग तोड़ दी और फिर बोला कुदो तिड्डे की छलांग और कम हो गई, अब तोड़ी गई उसकी तीसरी टांग, छलांग की दूरी और कम हो गई, एक एक करके बिचारे तिड्डे की सारी टांगे तोड़ दी गई, अब आखरी टांग तूटने पर जब उसे कहा गया कूदू, तो वो हिल भी नहीं पाया, अब वज्यानिक ने अपना निश्कर्ष अपनी डायरी में लिखा, जानते हो उसने क्या लिखा, जब टिड्डे की एक टांग तोड़ी गई, तो वो थोड़ा बहरा हो गया, जब उसकी दूसरी टांग तोड़ी गई, तो वो और बहरा हो गया, हर टांग तूटने के साथ, वो औ उपनी जगे से इला तक नहीं छलांग लगाना तो दूर की बात थी इस कहानी को सुनकर सभी को ऐसा ही लग रहा है ना कि क्या मुर्ख विक्यानिक था इतनी सीधी सी बात उसे समझने ही आई कि यह कुछ लोग यह भी सोच रहे होंगे कि यह तो किसी बत्चे को भी पता है कि तिद्दे की छलांग